Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आप देख सकते हैं कि cucet का जो एग्ज़ाम होने वाला है अंडर ग्रेजुएशन के लिए, उसके लिए जो है एग्ज़ाम का पैटर्न जारी कर दिया गया है एनटीए के द्वारा। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में जो है मैं आपको ये पूरा पैटर्न बताने वाला हूँ। कितने सेक्शंस होंगे क्वेश्चन पेपर के और कितने कितने मार्क्स के होंगे, कितना टाइम दिया जाएगा, ये सभी जो है एनटीए के द्वारा इस नोटिस में जारी कर दिया गया है। ठीक है, और फॉर्म कब से शुरू हो रहे हैं, तो वीडियो को एंड तक देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि cucet से रिलेटेड अगर कोई भी अपडेट आती हो तो उसको जो है आपके पहले आ, आपको जो है उसकी जानकारी पहले मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, छब्बीस तीन दो हज़ार बाईस को ये नोटिस जारी किया गया है रात के समय। तो इसमें बात क्या की गई है, इसमें बात की गई है कि जो ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हैं, जो अंडर ग्रेजुएशन में एडमिशन लेना चाहते हैं, ठीक है, तो उन्हें क्या है एक सीबीटी एग्ज़ाम देना पड़ेगा। ठीक है, सीबीटी एग्ज़ाम देना है, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम। और ये इसमें लगभग जो है आ, कई सारी यूनिवर्सिटीज़ इसमें शामिल रहेंगी। और एप्लीकेशन जो है, यानी कब से फॉर्म भर सकते हैं, तो फॉर्म की डेट भी बता दी गई है। दो तारीख से जो है, दो अप्रैल से फॉर्म भरे जाएंगे। दो अप्रैल से लेकर तीस अप्रैल तक लोग फॉर्म अपने भर सकते हैं। ठीक है, और जो सेक्शन बताए गए हैं एग्ज़ाम के कि भाई जो पेपर हुआ कितने सेक्शन में डिवाइड होगा, तो तीन सेक्शन में ये पेपर डिवाइड होगा। ठीक है, सेक्शन ए और सेक्शन जो सेक्शन एक है यानी पहला है वो लैंग्वेज वाला रहेगा, जिसमें आपको जो है लैंग्वेज चुननी पड़ेगी। और सेक्शन सेकंड की अगर मैं बात करूं, सेक्शन दूसरा जो सेक्शन है उसमें आपसे जो है किसी डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यानी कि ट्वेल्थ में अगर आप, जैसे कि अगर ग्रेजुएशन में आप हिस्ट्री लेना चाहते हैं या पॉलिटिकल साइंस लेना चाहते हैं, तो उससे बेस बेस्ड जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, सेक्शन बी में आएंगे वो क्वेश्चन। अब जैसे अगर कोई स्टूडेंट जो है वो ज्योग्राफी ऑनर्स लेना चाहता है तो उसे ट्वेल्थ की जो ज्योग्राफी की बुक है उससे रिलेटेड एमसीक्यू पूछे जाएंगे। कोई हिस्ट्री ऑनर्स लेना चाहता है तो ट्वेल्थ में जो हिस्ट्री है उससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है इसमें पूछे जाएंगे। ठीक है, और वो जो क्वेश्चन होंगे ट्वेल्थ की क्लास के बेस पर ही होंगे। अब सेक्शन सी जो होगा ये जनरल टेस्ट होगा। अब सेक्शन सी में जो है रीजनिंग पूछी जाएगी, करंट अफेयर पूछा जाएगा, मैथ्स पूछा जाएगा, ठीक है, जीके पूछा जाएगा, इसको मिला के पूछा जाएगा। तो तीन सेक्शन होंगे पूरे पेपर की। तो यहाँ पर जो है इसे बारीकी से बताया गया है कि जो है सेक्शन वन जो होगा वो लैंग्वेज से रिलेटेड होगा। चालीस क्वेश्चन जो है इसमें आपको करने होंगे, पचास क्वेश्चन दिए जाएंगे, चालीस आपको करने होंगे। और कैसे होंगे क्वेश्चन, वो होंगे रीडिंग कंप्रीहेंसिव वाले, ठीक है, रीडिंग कंप्रीहेंशन वाले होंगे। और जैसे कि आप देख सकते हैं कि लिटरेसी, नैरेटिव, वोकेबलरी वगैरह भी देखिए पूछी जाएगी इसमें। और इसके लिए पैंतालीस मिनट जो है दिए जाएंगे। ठीक है, पैंतालीस मिनट दिए जाएंगे और बहुत इतना समय पेपर करने के लिए। और सेक्शन सेकंड की अगर मैं बात करूं, यानी सेक्शन दूसरा जो रहेगा उसमें जो है सत्ताईस सब्जेक्ट लिए हैं एनटीए ने, सत्ताईस सब्जेक्ट में जो है आप एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। और जो स्टूडेंट होंगे जो स्टूडेंट होंगे वो छः सब्जेक्ट तक जो है चूज़ कर सकते हैं, ठीक है, मैक्सिमम। और फोर्टी क्वेश्चंस इसमें भी आपको करने होंगे, पचास क्वेश्चन दिए जाएंगे टोटल। और जो क्वेश्चन होंगे वो एमसीक्यू बेस्ड होंगे और एनसीईआरटी के ट्वेल्थ क्लास के सिलेबस से होंगे। इसके लिए भी जो है आप पैंतालीस मिनट दिए गए हैं एनटीए के द्वारा, ठीक है। इसके लिए भी जो है पैंतालीस मिनट दिए गए हैं। और सेक्शन सी की अगर हम बात करें या, या सेक्शन थ्री की बात अगर हम करें तो इसमें जो बात की गई वो की गई जनरल टेस्ट की, ठीक है। इसमें पचहत्तर क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे, साठ क्वेश्चन जो है करने होंगे, ठीक है। और अभी तक के लिए जो माना जा रहा है वो जो टफ लेवल रहेगा वो यहीं पर ही जो है मेरिट खेलेगी, ठीक है, आपसे खेल। जिस स्टूडेंट ने ये अच्छे से कवर किया होगा तो वो कहीं ना कहीं अपनी सीट जो है पक्की कर सकता है, क्योंकि देखिए पचहत्तर क्वेश्चन, पचहत्तर में से साठ क्वेश्चन इसमें करने हैं। इसमें क्वेश्चन कैसे होंगे, एमसीक्यू बेस्ड होंगे, जनरल नॉलेज के क्वेश्चन होंगे, करंट अफेयर के क्वेश्चन होंगे, मेंटल एबिलिटी, न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी कि मैथ्स के क्वेश्चन होंगे, क्वांटिटेटिव रीजनिंग होगी इसमें, ठीक है। मैथ का देखिए इसमें टॉपिक भी बता दिया कि बेसिक मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट पूछे जाएंगे, अर्थमेटिक रहेगा, अलजेब्रा रहेगा, ज्योमेट्री रहेगा, मेंसुरेशन रहेगा, ठीक है। और ये कहाँ तक के टफ रहेंगे तो एट्थ क्लास तक के ये रहेंगे, ठीक है। और लॉजिकल और एनालिटिकल रीजनिंग भी रहेगी। साठ मिनट जो है यानी एक घंटा जो है आपको इस टेस्ट के लिए दिया जाएगा सेक्शन तीसरे के लिए। यहाँ पर लैंग्वेज को फैला के बताया गया है कि कौन कौन सी लैंग्वेज जो है आप लेंगे, इंग्लिश, हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, जो कुछ भी लेंगे। और फिर यहाँ पर डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट है, अगर आप कुछ भी करना चाहते हैं जैसे history honours, political science honours, तो यहाँ से सब्जेक्ट आप ले सकते हैं, ठीक है। आ, कंडी, जो कैंडिडेट होगा वो कोई भी तीन लैंग्वेज जो है सेक्शन चुन सकता है, सेक्शन ए और सेक्शन बी में से, ठीक है। दो तो कंपलसरी होगी और छः सब्जेक्ट जो है वो चुन सकता है। मैक्सिमम यहाँ पे बताया गया है, ठीक है, मैक्सिमम तीन लैंग्वेज बताई गई है, मैक्सिमम छः सब्जेक्ट बताए गए हैं, आप चुन सकते हैं छः सब्जेक्ट जिसमें आप जो है अपना ग्रेजुएशन करना चाहते हैं। और जनरल मतलब सेक्शन थ्री की अगर मैं बात करूँ तो ये तो जनरल टेस्ट होगा, इसमें आप जो है इसमें आपकी कोई चॉइस नहीं रहेगी, सबको देना होगा, कॉमन रहेगा सबके लिए, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, कंप्यूटर पे दिया जाएगा, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे इसमें, ठीक है। और तेरह लैंग्वेजेस, ये वही पैटर्न है जो मैंने आपको बताया। और यहाँ पर जो है सिलेबस भी तो देख सकते हैं आप, सही से दिया गया है। रजिस्ट्रेशन की अगर हम बात करें, दो तारीख से आप जो है इसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और लेवल ऑफ क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया, ज़्यादा टफ नहीं रहेगा पेपर।
ठीक है, तो इस वेबसाइट पे जाकर आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। अब रही क्लासेस की बात कि हम Cucet की क्लासेस कब शुरू करेंगे, तो जैसे ही हमारे से स्टूडेंट अब जुड़ते हैं तभी से जो है हम अपनी क्लासेस Cucet की शुरू करेंगे। पूरा सिलेबस जो है कवर करवाया जाएगा हमारी तरफ से, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, क्लास के कोई पैसे नहीं रहेंगे। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। देखिए जितने भी Cucet से रिलेटेड अपडेट रहेगी वो ही हमारे चैनल पे आपको मिलते रहेगी, और क्लासेस जो हैं वो भी अभी जल्द शुरू कर दी जाएगी जैसे ही जो है इसका सिलेबस आ जाता है। अभी क्या है कि ऊपर से सिलेबस को बताया गया है, टॉपिक वाइज जब तक सिलेबस नहीं आ जाता तब तक बात अच्छे से क्लियर नहीं हो पाएगी। ठीक है, हालांकि कई स्टूडेंट्स जो हैं अपनी तैयारी करने पे लग चुके हैं। ठीक है, जैसा कि मुझे कमेंट में बताया है कई स्टूडेंट्स ने। ठीक है, तो जो क्लासेस लगवाई जाएंगी वो आ, कुछ डोमेन सब्जेक्ट की रहेंगी। ठीक है, कुछ सब्जेक्ट जैसे हिस्ट्री हो गया, पॉलिटिकल साइंस हो गया, ज्योग्राफी हो गया, हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, इन की जो होगी क्लासेस डोमेन सब्जेक्ट की लगभग पाँच से छः सब्जेक्ट सब्जेक्ट ऐसे हैं जिस पे ये क्लास रहेगी। और उसके बाद जो जनरल टेस्ट के लिए रहेगा ये सभी के लिए रहेगी। ठीक है, ये सभी के लिए जो है क्लासेस रहेगी, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं इसको। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि जब जब हम वीडियो डालेंगे तब तब आपको नोटिफिकेशन जो है उसका मिल जाएगा। सो बने रहे हमारे चैनल के साथ, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.